वेल्कम गाइज आजम स्टार्ट करने जा रहा है 21th lecture जिसके अंदर हम Access Modifiers के बारे में पढ़ेंगे Java के अंदर Access Modifiers क्या होते हैं इनकों किसना यूज़ कर सकते हैं जैसे कि आपको इसके नेम से परदा चार रहा हैं Access mean के किसी भी चीज़ को आपने Access करना हो तो हम उसको किस तरह Access कर सकते हैं Java के अंदर आप Classics से डिल कर रहे होते हैं Object Oriented Programming है इसलिए इसके अंदर Access Modifiers की बड़ी एहमियत है चलिए सबसे पहरे हम स्टार्ट करते हैं Access Modifiers होते क्या होते हैं Access Modifiers हमारे पस क्या होते हैं किसी चीज़ को हम Access करना हो तो उसके लिए हम Access Modifiers यूज़ कर रहे होते हैं Two Types होते हैं Access Modifiers की जिसके अंदर हमारे पास क्या होते है Access Modifiers होते हैं ठीक है और दूसरे होते हैं Non Access Modifiers Access Modifiers वो होते हैं जिए हम किसी को Access करने के लिए यूज़ कर रहे होते हैं जो Non Access Modifiers होते हैं उनकी एक अपनी functionalities होते हैं उनके different functions होते हैं तो आगे next हमारे पास क्या है java access modifiers हमारे पास four types के हैं जिसके अंदर हमारे पास क्या आ रहा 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 था सब्सक्राइब है private, next आ रहा रहा था default, third one है protected and public यह हमारे पास four types के access modifiers होते हैं आगे हम इनको step by step सबको understand करेंगे last में हमारे पास दिया है non access modifiers, non access modifiers क्योंको उनसे हमारे पास static है, abstract है, nice, native है इसे तमाब हमारे पास क्या होते है, non access modifiers होते हैं इनकी functionalities ही कुछ और होती है, तो आप next चलते हैं next सबसे पहले हमारे पास आ रहे है private access modifiers, प्राइबे यह जैक करेंगे private access modifiers क्या होते हैं, इसे हम किस तरह access कर सकते हैं, और किस तरह access नहीं कर सकते हैं सबसे पहले आप एक class create किये class के अंदर आप जो variable declare कर रहे होते हो, methods create कर रहे हो तो constructors, उनके साथ आप private लगा सकते हो methods, variables और constructors के साथ आप private लगा सकते हो, access modifiers, अब private होता कि हम इसको तरह करते हैं, अगर आपने एक variable, method यह constructor को private बना दिया है, तो वो within the class ही use होगा, एक class के अंदर जहां भी आप उसको calling करेंगे, कहीं भी use करना चारहे हैं, तो आप easily use कर सकते हैं, class के अंदर, जो class के अपने methods keywords हैं, उन्हीं के अंदर, out of the class वो use नहीं होगा वो, क्यों प्राइवेट है, आपने encapsulation बढ़ा था, pillars of OOP के अंदर, encapsulation बढ़ा था, जो के सबसे important pillar है, OOP का, तो जो encapsulation है, basically वो private access modifier ही है, जो करते है, बेटा को hide कर देता है, सिर्फ वो करते है, जो आपके पास जूद की सिर्फ वो ही शो करवा रहा होता है, बाकी चीज़ें जो private होती है, वो शो नहीं होती हाइड होती है, इसे कहते है, encapsulation, इसके लिए मैंने एक लागा लैक्सिर बनाना था, encapsulation के उपर, लेकिन में आपको उसके time काफी मतलब कि आपका जाय हो जाएगा, तो छोड़ने साफ अ encapsulation के अंदर use हो रहे होते हैं, सिर्फ public use encapsulation के अंदर नहीं होता, तो कि उसके अंदर हर चीज़ public हो रही होती है, data hide नहीं करता हो, अब private को understand करते हैं, पर topic की तरफ आते हैं, जी private के अंदर हमने देखा कि methods, variable और constructor के साथ हम private लगा सकते हैं, यह बात हम इसा याद रखनी है क question, paper के अंदर question आता है, क्या हम एक class को private कर सकते हैं, ठीक है, या किसी interface को private कर सकते हैं, नहीं, हम private नहीं कर सकते हैं, ना class को ना ही interface को private कर सकते हैं, next, क्या है, अब method को out of the class use नहीं कर सकते हैं, जो private कर दिया हमने, या constructor को private रख दिया तो, अगर हम variable को access करना चाहरे हैं, एक ऐ उसे आप आउट ओफ लास यूज करना चाह रहे हैं उसे आप यूज कर सिपते हो लेकिन ट्रेक्ट लिए आप उसको कभी पर अक्सेस नहीं कर पा हुए उसके लिए आपको एक मैथड उसकर ना पड़ेगा गैटर और सेटर का उस मैथड के थुरू आप प्राइवेट जो व कि जो प्राइवेट मोडिफायर है यह मैं मैथड है किस चीज का जब आप इसी अबजैट को इनकैपसुलेट कर रहे हो तो डटा हाइड कर रहे हो चलिए नेक्स चलते हैं अब इसके सबसे पहले जो फरस्ट एक्जामपल है वही चेक करते हैं एक हमने टेस्ट क्लास ली ट इस में मेथड के अंदर आये हैं ठीक है इसके अंदर हमने अबजैट क्रेड किया टेस्ट क्लास का जैसी अबजैट क्रेड किया यू कीविट को यूज करते हुए अब इसका अबजैट यूज कर लिया हमने अब इस हमने विरेबल को अक्सेस करना है तो हम डॉट इसेंपल देखते हैं इसके अंदर चेक करें मैंने एक class A बनाई और दूसरी class टेस्ट बना लिए अब two classes क्रेट की जो first class है first class के अंदर मैंने data को private रखा और एक function के अंदर आया हूं इसके main function के अंदर आके मैंने क्या किया एक object करेंट कर दिया obj के name से a class का object जैसी a class का object क्रेट किया अब इस object के थुरू हम इस data करना चाह रहे हैं इस variable को तो किस तरह access करेंगे obj data ठीक है access तो गर रहे हैं लेकिन जब इस compile करेंगे तो error देगा क्योंकि यह आपको पास जो variable है वो क्या declare किया आपने private declare किया हूँ है next अब हम अगर इस message जो यह message का function है इसको access करना चाहरे है तो इसको भी access नहीं कर पाएंगे क्योंकि यह भी एक private method है तो compile time error आएगा next बाकी यह लाजमी याद रखें कि आप error कौन सा आएगा compile time आएगा exam के अंदर यह भी पूछ सकते हैं आपके पास next चलते हैं private access modify की एक को example इसके अंदर चाह करते हैं अब इस example के अंदर में आपको यह समझाना चाह रहा हूँ कि ए एक function create करें जिसको नहीं दें get a के name से वो आपके पास in type का होना चाहिए क्योंकि वो value को return करेगा value को return करेगा फिर एक function बनाए set a के name से इसके अंदर एक parameter pass करवाया जो जिसको आप access करना चाह रहे हो एक ही parameter pass करवाया जो this की वगाए इसको मैंने बताया हुग है यह currently data को store कर जाए data save हो जाए तो यह function call कहां पी हुआ है अब next class के अंदर है class test के अंदर इसके अंदर हमने object बनाया किस class का class a का object create किया class a का object create करने के बाद अब मैं क्या करना चाह रहा हूँ data को initialize करना चाह रहा हूँ variable को ठीक है अब object का बनाने के बाद dot operator के साथ मैंने set a जो set a function है उसको मैंने call किया call किसना किया मैंने parameter pass को है 12 12 क्या होगा जो यह आपने database रो इस तरह इस तरह जाएगा यह ठीक है यह data में तो data के अंदर क्या च सेव होने के बाद अब next क्या किया आपने print करवाया obj.get a function आपने access करना चाह रहे हो get a के थुरू तो this keyword के थुरू क्या किया आपने return करवा दिया data को ओगोगा कर देगा इस data की value को print करवा देगा तो guys यह था अब यह पास समझे लिए कि जो function हमने get a बनाया है और set a create किया है लाजमी नहीं है आपने सो get a ग set a नियम देना है आपनी तर से कोई भी नियम दे सकते हो just आपको समझाने के लिए एक getter एक setter है get के करता है value को return कर रहा होता है set के कर रहा होता है value को set कर रहा होता है चले next चलते है नेक्स्ट हमारे पास है access modifiers in java के अंदर public access modifier पब्लिक सबसे ज़र यूज होने वाला access modifier है पब्लिक क्या होता है basically जो पब्लिक होता है कहीं भी इसको आप access कर सकते हो इसका scope out of the boundary भी होता है तो यह लिखावा तमाम इसको आप read कर लें आगे next है इस हम class को भी पब्लिक रख सकते हैं method को पब्लिक रख सकते हैं constructor को interface को हर चीज को हम पब्लिक रख सकते हैं difference किया था private के अंदर private के अंदर class और interface को प्राइवेट नहीं रख सकते हैं सिरुफ method दो ये बलों constructor को रख सकते हैं public हम तमाम को रख सकते हैं ठीक है उसके बाद जो public है यह हर जगा पे use हो सकता है next चलते हैं आगे आगे इसकी example है इसके न कि टेस्ट के नहीं से इसके अंदर यही डेटा मैं प्रिंट करना चाह रहा हूं पहले मैंने अब्जेट बनाया एक लास का अब्जेट बाने के बाद डॉट अपरेटर के थुरू मैंने इस डेटा को अक्सेस करना चाहा तो वह प्रिंट हो गया आगे next आ रहा है default access modifier default से प कर सकते हैं अगर आपने किसी भी वेरीयेबल को object को या method को सूरी method और रॉट अरू अरु कौ सब्नाया तो इसमें ने आप 欸्राग्ट अरुम्ल उक्राथ्रेट रहा चाहिए इंटर खौट नियुक्वरा कर सकते हैं लग जो सब्सक्रीज करना प काट इसका गया है यह वी आप इसको आक्सेस कर सकते हैं protected variable को method को protected जो है सब class के अंदर access नहीं हो रहा होता तो सब class के अंदर इसको access नहीं कर सकते बाकी आप हर जबा पर access कर सेज़ों देव विदिन दा package अब next मारा पास आ रहे है a default access modifier default क्या है default यही चीजह है अगर आपने किसी भी variable को method को कि आप ना आपने मतलब के निखा नहीं कि पब्लीक है प्राइवेट है या प्रोटेक्टीड है आपने कुछ नहीं लिखा उसके साथ तो वह होता है default access modifier आपने यह लिखना के साथ default लिख दें तो वह default access modifier बनेंगे नहीं आप उसका कुछ नहीं लिखते वह access modifiers होता है तो access modifier क्या होता है access modifier means we do not explicitly declare an access modifier for a class field and method A variable or method declared without any access control modifier is available to any other class in the same package जो access modifier होता है यह करता है same package के अंदर आप इसको कर सकते हो access कर सकते हो आगे next कह रहे है in an interface are implicitly public static final and method in an interface are by default public जो methods हमारे पास होते हैं उनको आपको default public रख रहे होते हो तो main चीज़ आपको समझते हमारी है जो चीज़ आपके पास है वो यह चीज़ आप यह default modifier होता है वो within the package आप access कर रहे होते हो चले next चलते हैं इसके मेरे एक table छोग रवाए होने दो सलसे पहले first table है मैं आपको first table की understanding करवाता हूं first table के अंदर चेक कर रहे हैं यह कर रहा है कि हम class, constructor, variable, method इन में से किन किन को हम public, private, protected and specified रख सकते हैं अगर हमने एक class है उसको हम मतलब के public रख सकते हैं private class को हम private नहीं रख सकते हैं फिर आगे protected कभी भी class को आप protected नहीं रख सकते हैं बाकी default रख सकते हैं unspecified क्या है यह default है आगे next constructor है, constructor public हो सकता है, constructor private भी हो सकता है, protected भी हो सकता है और unspecified भी हो सकता है, कुशिश करें, constructor को private ना रखें तो बहतर है आगे next variables है, variable को आप मतलब के public रख सकते हैं, private भी रख सकते हैं, protected भी और unspecified में के default method को भी आप four values दे सकते हैं main चीज़े आंग पर जो access modifiers के अंदर आ रही होती है यह यह two चीज़े मतलब के variable और methods अगर जो next table है next table के अंदर check करें इसके अगर अब कह रहा है कि जो private protected public और यह चीज़े हैं यह कहां-कहां पर access हो सकते है variables और methods अगर आपने कोई एक variable या फिर method को क्या रखा होगा है private रखा होगा है तो वह कहां पर access हो सकता है class के अंदर access हो सकता है सब class के अंदर private variable कभी भी access नहीं हो सकता क्योंकि within the class access होगा ना ही package के अंदर ना ही outsider boundary बांदर आपकेज तो यह हमारे पास cross है ठीक है यह हमारे पास क्या सब्सक्राइब कर सकते हैं सब्सक्राइब कर सकते हैं और package के अंदर कर सकते हैं आउट साइड डा बांडरी आप protected को नहीं कर सकते हैं ठीक होगा नेक्स्ट हमारे पास सोरी मैं लास्ट जो बताया आपको protected का वह वहां पर चीज घल्द बता गया कि वहां पर मैंने यह चीज घल्दी से बता जिया कि जो प्रटेक्टिड को सब क्लास के अंदर एक्सेस नहीं कर सकते लेकिन मैंने यह कहा पया ता कि हम जो protected विजर्द पैकेज़ कहें अब कहीं भी ऐक्सेस कर सकते हैं सबक्लास कर सकते हैं यह तमाम के अंदर accessible होता है जो default होता है वो subclass के अंधर नहीं होता यह चीज़ मैं वो क्या protecting के अंदर इना बता गया आपको गलती से तो बाकी इसको आप class के अंदर कर सकते है जमेस प्यक्तिक प्रेकेज़ कर सकते हैं सब class के अंदर default को नहीं कर सकते हैं तो गईज आज के लिए इतना ही अगर आपने मारा चैनल सबस्क्राइब नहीं किया प्लीज सबस्क्राइब कर दें ताकर आपको वीडियो टाइम पर मिलती रहें ओके अल्ला आफेस